Hello friends, Amsingh Fondness YouTube channel पे आप लोग का स्वागत है। BsscInterMains candidate के लिए बहुत बड़ी खबर है। जी हाँ दोस्तों, उनका एग्जामिनेशन तेरह दिसंबर को तो होने वाले है। साथ साथ अब जो आयोग है, जो बीएसएससी आयोग है, उसने इस एग्जामिनेशन को तेरह दिसंबर को करवाने के लिए अपनी जितनी भी तैयारी थी सब कंप्लीट कर लिया है। जी हाँ, एग्जामिनेशन सेंटर से लेकर क्वेश्चन के प्रिंटिंग से लेकर ओ एम आर कोडिंग, जितना भी कुछ था, सेंटर अलॉटमेंट, आपका Admit Card सकता है, इसको जारी कर दिया जाएगा। अब उसी के संबंध में एक और अपडेट आया है। खासकर आपको पता है कि कोरोना के नॉर्म्स को फॉलो करना है, तो उसके संबंध में एक न्यूज़ है, पहले इसको पढ़ लेते हैं फिर इसका डिटेलिंग करेंगे। देखिए यहाँ पे लिखा है, ये आज का खबर है, पटना का है। थर्मल स्कैनिंग पास नहीं करने वाले भी दे सकेंगे प्रथम इंटर स्तरीय मुख्य परीक्षा, ठीक है ना। क्या है तो देखिए, प्रथम इंटर मुख्य परीक्षा के सभी केंद्रों पर थर्मल स्कैनर लगाए जाएंगे और हर परीक्षार्थी जो अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र के परिसर में प्रवेश करने से पहले थर्मल स्कैनिंग की जाएगी, लेकिन उस दौरान शारीरिक तापमान अधिक रहने के कारण जो अभ्यर्थी थर्मल स्कैनिंग में पास नहीं हो पाएंगे उनको भी परीक्षा देने से रोका नहीं जाएगा। ऐसे अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा केंद्र पर अलग कक्ष होंगी जहां उन्हें अन्य अभ्यर्थियों से अलग करके बैठाया जाएगा। ऐसा निर्णय इसलिए लिया गया है कि केवल शारीरिक तापमान बढ़े रहने से ही किसी के कोरोना होने की पुष्टि नहीं होती है। ऐसे कक्षों में वीक्षकों को पीपीई किट जैसी सुविधा से लैस होगा ताकि किसी अभ्यर्थियों को कोरोना संक्रमित होने की स्थिति में भी उन्हें के द्वारा संक्रमण फैलाने की आशंका नहीं हो। देखिए ये एक नॉर्म्स है, इसको बोला जाता है स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसीजर होता है, जिसको कि फॉलो करना होता है किसी भी एग्जामिनेशन करवाने के लिए, खासकर आपको कोरोना का। सीटिंग अरेंजमेंट क्या होगा कि एक सीट छोड़कर बिठाया जाएगा। चौंसठ हज़ार अभ्यर्थी प्रथम इंटर स्तरीय मुख्य परीक्षा में भाग ले रहे हैं। इतनी अधिक संख्या में परीक्षार्थियों के लिए काफ़ी अधिक परीक्षा केंद्रों की जरूरत पड़ेगी। सोशल डिस्टेंसिंग के पालन के लिए एक बेंच पर एक ही परीक्षार्थी बैठने की व्यवस्था की जाएगी, एक सीट छोड़कर उन्हें बिठाया जाएगा। ऐसे में परीक्षा केंद्रों की संख्या सामान्य से दोगुनी होगी, लिहाजा पटना से बाहर भी परीक्षा केंद्र बनाए जाने पर विचार चल रहा है। इनफैक्ट बना लिए गए हैं। देखिए मुजफ्फरपुर, गया और भागलपुर में भी इसके केंद्र हो सकते हैं। आपको गया वाला मैंने दिखाया था कि गया में जो है इसी चैनल पे कि तेरह चौदह को सेंटर को अलॉट किया गया है। तो देखिए आयोग के मतलब इसका जो कहाँ का है, पटना है, गया है, मुजफ्फरपुर और भागलपुर है। तो चार तो आपको कंफर्म हो गया है कि चार बड़े शहरों में आपको इसके एग्जामिनेशन होंगे। चार शहर अभी तक सामने आ रहे हैं, पटना, मुजफ्फरपुर, गया और भागलपुर। चलिए और देख लेते हैं क्या इसमें लिखा हुआ है कि आयोग के ने सामान्य प्रशासन विभाग के को जरूरत अनुरूप परीक्षा केंद्रों के आवंटन के लिए पत्र लिखा है, जल्दी इसकी सूची उन्हें प्राप्त कर दी जाएगी। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस आप देख लीजिए। हाल में इसको तेरह तारीख करवाने के लिए पूरी तरह से मतलब कि सजग है और इस दिशा में ये लगातार काम कर रही है। अब देखना ये है स्टूडेंट को कि वो कितने तैयार हैं अभी तक, ठीक है ना, उनकी तैयारी किस लेवल तक पहुंच चुकी है इस एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से। एक लंबा वक्त उन्होंने व्यतीत किया है, सात साल के बाद इस एग्जामिनेशन के अंतिम मुहाने पर पहुंचे हैं, तो इस कंडीशन में अपनी तैयारी को वो किस लेवल पर आंकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। यदि आप चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर करें और इसके तैयारी से जुड़ने के लिए आप चाहें तो हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Amsingh Fondness को और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद नोटिफिकेशन को ऑन कर लें कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी एवं संबंधित सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए।